फटाक 30 सेकंड में खबर डाउनलोड कीजिए Tak App.
जब से कोरोना की तीसरी लहर ने दस्तक दी है, तब से कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या तो बढ़ती ही जा रही है, लेकिन राजधानी की यदि हम बात करें तो राजधानी में भी पॉजिटिविटी रेट लगातार बढ़ रहा है। स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन का यह कहना है कि फिलहाल दिल्ली के अस्पतालों में पिचासी प्रतिशत बेड्स खाली है और ऑक्सीजन की भी मरीजों को जरूरत न के बराबर पड़ रही है। लेकिन ऐसे में जब राजधानी में पॉजिटिविटी रेट बढ़ रहा है, ओमिक्रॉन से संक्रमित मरीजों की भी संख्या दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, तो क्या कुछ हालात है सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों के, कितने बेड्स ऑक्यूपाई किए गए हैं वहां पर और वहां पर जो मरीज भर्ती हैं उनमें ऑक्सीजन की कितनी रिक्वायरमेंट है, आइए चलिए जानते हैं कि क्या हालात हैं सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों के। राजधानी में लगातार कोरोना से संक्रमित मरीजों के मामले बढ़ते जा रहे हैं। पॉजिटिविटी रेट की भी यदि बात करें तो उसकी भी दर लगातार बढ़ती जा रही है और ऐसे में हॉस्पिटलाइजेशन का जो रेट है वो भी अब बढ़ गया है। ऐसे में दिल्ली सरकार के अस्पतालों में क्या हॉस्पिटलाइजेशन रेट है, किस तरह से ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी है, ये सब बताने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं दिल्ली सरकार के अस्पताल एलएनजेपी के director doctor Suresh Kumar. Doctor Suresh, दो से तीन हफ्ते पहले के हॉस्पिटलाइजेशन की बात करें और अभी के हॉस्पिटलाइजेशन रेट की बात करें तो कितना अंतर देखने को मिल रहा है?
दो से तीन हफ्ते पहले तो दो या चार पेशेंट हमारे पास पर डे आते थे, पर पिछले एक हफ्ते से हमने देखा है कि जो लगातार जो आईसीयू के बेड्स की जो डिमांड है या इंडोर हॉस्पिटलाइजेशन की डिमांड वो बढ़ी है निश्चित रूप से। पहले हमारे पास एक हफ्ते पहले हमारे पास 10 से 15 लोग पर डे आते थे और पिछले चार पाँच दिन से अब 25 से 30 व्यक्ति रोज आ रहे हैं एडमिशन के लिए और कुछ पेशेंट्स जो हैं उनको आईसीयू बेड्स की भी आवश्यकता होती है। अभी तक हमारे 85 परसेंट बेड अभी खाली हैं, सिर्फ 15 परसेंट बेड ही ऑक्यूपाइड हैं कोविड पेशेंट से।
ऐसे में यदि बात करें कि टोटल कितने बेड्स आपके पास मौजूद हैं और कितने टोटल ऑक्यूपाइड हैं, तो उसके उस आंकड़ों पे यदि आप बात कर पाए तो।
अभी हमारे पास 750 बेड्स अवेलेबल हैं और उसमें से 135 बेड ऑक्यूपाइड हैं और उसमें से भी आईसीयू की जो आवश्यकता है बहुत कम लोगों को है, सिर्फ 30 के लगभग जो पेशेंट्स हैं वो आईसीयू में है। और हमारे पास जो गर्भवती महिलाएं हैं जिनको कोविड हो गया है, एक्सीडेंटली उनको पता चला है कि कोरोना पॉजिटिव आ गया है, तो 30 मामले ऐसे भी भर्ती हैं जो खाली डिलीवरी के लिए आए और उनका पता चला कि कोविड है और वो हमारे यहाँ भर्ती हैं। न्यूबोर्न जो है वो सारे स्वस्थ हैं। 15 जो माताएं हैं वो डिलीवरी के बाद स्वस्थ होकर घर भी जा चुकी हैं और किसी भी बच्चे में 30 में से एक भी बच्चे में संक्रमण नहीं हुआ।
चाहे वो ओमिक्रॉन संक्रमित मरीज हो या फिर नॉर्मल डेल्टा वेरिएंट वाले मरीज हो जिन्हें कोविड हुआ है, कितनों को ऑक्सीजन की जरूरत पड़ रही है?
ऑक्सीजन को उन्हीं को आवश्यकता हो रही है जो कि लंबी बीमारी से पीड़ित हैं, जैसे कि बाईपास सर्जरी किसी का हुआ है, कोई डायलिसिस का पेशेंट है, लीवर फेलियर है या सीओपीडी अस्थमा है या टीबी के पेशेंट से, इन लोगों को ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। और अभी हमारे पास छह ही पेशेंट ऐसे हैं जो कि वेंटिलेटर पर हैं, बाकी पेशेंट्स जो हैं लगभग बीस बाईस पेशेंट ऐसे हैं जिनको कि ऑक्सीजन अन्य कारणों से हम दे रहे हैं, जैसे सीओपीडी है, दमे के पेशेंट्स हैं या कार्डियक फेलियर है, उन, उनको कोविड HOSPITAL में हम जब ने टेस्ट कराया तो पता चला कि कोविड भी है, पर उनको क्योंकि जो डिजीज सीवियरिटी है वो प्राइमरी अंडरलाइंग डिजीज की वजह से है, कोरोना की वजह से उनको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है।
ऐसे में आपने बताया कि मरीजों की संख्या अब दिन ब दिन बढ़ते जा रही है, इसका कारण क्या है? क्या ओमिक्रॉन फैल रहा है या फिर तीसरी लहर पीक पर जाने के संकेत हैं?
अभी तक जो डाटा हमने एनालाइज किया, जीन सीक्वेंसिंग भी हमारा लोकनायक में लैब है, हमने देखा कि 80 परसेंट के लगभग जो मामले आ रहे हैं ओमिक्रॉन की वजह से आ रहे हैं और 15 से 20 परसेंट जो हैं वो डेल्टा वेरिएंट की वजह से आ रहे हैं। ये जो अभी संक्रमण का जो रेट है वो बहुत ज़्यादा है, आपने देखा है कि 29 परसेंट के लगभग पहुंच गया है और पच्चीस हज़ार से भी अधिक मामले दिल्ली में रिपोर्ट हो रहे हैं। इसकी वजह से हर तीसरा या चौथा व्यक्ति जो हमारे पास आ रहा है HOSPITAL में वो कोरोना संक्रमित है। तो जो संक्रमण का दर जब बढ़ता है तो निश्चित रूप से जो लंबी बीमारी वाले पेशेंट्स हैं वो जब अपने बीमारी की वजह से भर्ती होते हैं और उनमें पता चलता है कि कोरोना भी पॉजिटिव है, तो इसलिए ये मामले बढ़ रहे हैं।
कोरोना की तीसरी लहर आने वाले समय में पीक पर जाने वाली है। ऐसे में हॉस्पिटलाइजेशन रेट भी दिन ब दिन राजधानी में बढ़ता जा रहा है। इसी के तहत दिल्ली सरकार के जीटीबी अस्पताल के डायरेक्टर डॉक्टर सुभाष गिरी हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं। डॉक्टर सुभाष से हम जानेंगे कि क्या है यहाँ का हॉस्पिटलाइजेशन रेट, कितने ऑक्सीजन की जरूरत पड़ रही है मरीजों को और साथ ही साथ कितना तैयार है अस्पताल आने वाली स्थितियों से लड़ने के लिए। डॉक्टर सुभाष, सबसे पहले तो हमें ये बताइए कि पहले के मुकाबले और अब के मुकाबले कितना अंतर आया हॉस्पिटलाइजेशन रेट में, क्योंकि दिन ब दिन जो संख्या है मरीजों की वो बढ़ते जा रही है।
हाँ, ये सच है। इस टाइम पे यदि हम दो सप्ताह पहले की बात करें तो हमारे पास कोविड का एडमिशन लगभग जीरो से एक ही पेशेंट पर डे होता था, ना के बराबर एडमिशन थे। लेकिन न्यू ईयर पे एडमिशन का रेट बढ़ गया है। यदि हम कल की बात करें तो कल हमने लगभग 19 पेशेंट एडमिट किए। आज की डेट में हमारे पास 48 पेशेंट्स हैं। और एक अच्छी बात यह है कि ज़्यादातर जो पेशेंट हम अटेंड कर पा रहे हैं वो फीवर क्लिनिक में अटेंड कर पा रहे हैं, जो कि वहीं से ओपीडी में उनको देख के, उनका टेस्ट करके और जैसी भी रिपोर्ट आती है उनकी मेडिसिन वहीं से दे, दे पाते हैं। इस इस लहर में जो एक सबसे अच्छी बात यह है कि ज़्यादातर लोग एसिम्टोमेटिक हैं या बहुत ही माइल्ड सिम्टोमेटिक है, और जो माइल्डली सिम्टोमेटिक हैं उनको घर पे ही क्वारंटाइन करने की ज़रूरत है, उनको HOSPITAL आने की ज़रूरत भी नहीं है। जो पेशेंट हमारे पास एडमिट हो रहे हैं, यदि उसमें हम ओवर और ज़्यादा एनालिसिस करने की बात करें तो हमारे पास दो ग्रुप पेशेंट है। एक पेशेंट जो है अपनी प्राइमरी इलनेस के साथ हमारे पास आता है, जिसका बेसिक डिजीज जो वो चीज़ है जिसके साथ वो HOSPITAL में पहुंच रहा है वो कोविड नहीं है। ज़्यादातर पेशेंट हमारे पास उसी तरह के आते हैं, जैसे कोई प्रेग्नेंट फीमेल है, वो अपनी प्रेगनेंसी के लिए आती है, लेकिन सब्सिक्वेंटली कोई छोटा मोटा सिम्टम्स उसको डेवलप होता है तो टेस्ट करने के बाद वो पॉजिटिव मिल जाती है।
इस टेस्ट को हम इंसिडेंटल पॉजिटिविटी बोलते हैं। तो ऐसे पेशेंट में कोविड के सिम्टम्स के पास यूजुअली हमारे पास ज़्यादातर पेशेंट नहीं है। जो फ्रैंकली सिर्फ कोविड के सिम्टम्स के पास के साथ यदि कोई आ रहा है, यदि हम पुरानी लहर के मुकाबले इसको कंपैरिजन करें तो ये वाले लोग भी बहुत कम हैं। यदि हम ये डाटा सेकेंड कोविड वेव के लिए कंपैरिजन में देख लें तो आज यदि दिल्ली में लगभग सत्ताईस हजार से लेकर अट्ठाईस हजार केसेस की पॉजिटिविटी पर डे आ रही है और उस टाइम हमारे पास एडमिशन सिर्फ पचास है। इससे ये आइडिया लगता है कि एडमिशन जो रेट है इन पेशेंट्स का बहुत कम है। और उन पचास पेशेंट्स में से भी यदि ज़्यादातर यदि आप हाईलाइट करना चाहें तो सीवियर कैटेगरी में सिर्फ पांच ही पेशेंट है जिनको कि आईसीयू केयर की ज़रूरत है और उन पांच पेशेंट में से वेंटिलेटर की सिर्फ दो को ज़रूरत है।
ऐसे में
यहाँ पर यदि मोर्टेलिटी की बात करूं, मैं डेथ रेट की बात करूं, तो डेथ रेट भी हमें कोविड प्राइमरी कंडीशन से बहुत कम है। ऑल्दो जो प्राइमरी कंडीशंस की वजह से लोग को की मोर्टेलिटी हो रही है या एक्सपायरी हो रही है, उसका कारण प्राइमरी कंडीशन है। जैसे एग्जांपल देता हूं, किसी को हार्ट अटैक हुआ, सब्सिक्वेंटली छोटा मोटा सिम्टम्स उसको कोविड वाला लगता है, तो उसमें जब हम देखते हैं तो वो इंसिडेंटली कोविड पॉजिटिव आ रहा है। या आप ये लगाइए कि इसको बहुत ज्यादा सीवियर पैरालिसिस हो गया और उसको बेहोशी की वजह से दूसरी कॉम्प्लिकेशन पैरालिसिस वाली हो गई, या उसका जो आउटकम है, चाहे वो डिस्चार्ज हो रहा है या एक्सपायरी हो रही है, वो उस प्राइमरी कंडीशन से हो रहा है और कोविड यहाँ पर इंपॉर्टेंट नहीं है उसकी डेथ में। तो इस मामले में यदि हम आपको डाटा देना चाहें तो अभी तक मेरे पास सिर्फ दो कोविड की डेथ रिपोर्ट हुई है, जबकि इस टाइम पे मेरे पास पचास पेशेंट एडमिट है।
डॉक्टर गिरी, ऐसे में बात करें तो हर एक दिन कितने पेशेंट्स आ रहे हैं, लगभग एक अप्रोक्सीमेटली पेशेंट्स की जो संख्या है वो कितनी बढ़ रही है और एक दिन में कितने पेशेंट्स अस्पताल में आ रहे हैं?
जैसे हम यदि कल के डाटा की बात करें तो इससे पहले रफली 10 से 15 पेशेंट हर रोज मेरे पास आ रहे थे, एडमिट हो रहे थे। उसमें से कल कल मेरे पास 19 पेशेंट एडमिट हुए। मैं दोबारा से एम्फेसाइज करना चाह रहा हूं कि अब तक जितने भी एडमिशन HOSPITAL में हुए उसमें से सिर्फ दो एक्सपायरी हैं और वो एक्सपायरी भी आमतौर पे कोविड की वजह से उन केसेस की है जिसमें कोई और कंडीशन भी साथ में थी। हाँ, ये जरूर है कि कुछ एक्सपायरी इस HOSPITAL में हुई है जिसमें इंसिडेंटली कोविड पॉजिटिव आया या सेकेंडरी कॉज रहा है कोविड पॉजिटिविटी का। वो डाटा थोड़ा सा उन पेशेंट्स का है जिसमें प्राइमरी कंडीशन होने की वजह से डेथ उसकी किडनी डिजीज से हुई, लीवर डिजीज से हुई। वो डाटा जरूर हमारे HOSPITAL में थोड़ा सा ज्यादा है, जो कि रफली आज की डेट में I think बारह के करीब का आजकल आज की डेट में हमारा डाटा है।
ऐसे में जो पचास पेशेंट्स आपने बताया कि आपके पास अभी पचास पेशेंट्स हॉस्पिटलाइज्ड हैं, कितने पेशेंट्स को ऑक्सीजन की जरूरत पड़ रही है इस वक्त डेटा के मुताबिक?
आ, जो आज 50 पेशेंट में से 5 पेशेंट मेरे सीवियर पेशेंट हैं, जो कि 2 वेंटिलेटर पे हैं, 2 बाईपैप पे हैं, एक एनआईवी पे है। इन पेशेंट को हम आईसीयू केयर वाले पेशेंट बोलते हैं, जिनमें इंटेंसिव केयर की रिक्वायरमेंट है। बाकी सब पेशेंट माइल्ड हैं, या तो उनको किसी ऑक्सीजन की जरूरत नहीं है, या माइल्डली 30 पेशेंट को लगभग ऑक्सीजन की, हल्की ऑक्सीजन की जरूरत है। उसमें से भी किसी भी पेशेंट को हाई फ्लो ऑक्सीजन की किसी पेशेंट को जरूरत नहीं। ये डाटा हमें ये रिफ्लेक्ट कर रहा है कि ये डिजीज माइल्ड डिजीज के साथ ही present करेगी। हम लोगों को पैनिक होने की जरूरत नहीं है और हमने इसके लिए पूरी तैयारी भी कर रखी है।
सरकारी अस्पतालों में हॉस्पिटलाइजेशन की संख्या बढ़ रही है, तीसरी लहर अब पीक पर आने वाली है। ऐसे में प्राइवेट अस्पतालों का क्या हाल है, क्या ऑक्सीजन की स्थिति है यहाँ पर, और साथ ही साथ मरीजों की संख्या दिन ब दिन कितनी बढ़ती जा रही है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सारा कुरैशी, जो मैक्स HOSPITAL की मेडिकल सुपरिटेंडेंट है। डॉक्टर सारा, सबसे पहले हमें ये बताइए कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स में मैक्स की पर्टिकुलर यदि हम बात करें तो कितने मरीज यहाँ पर हर रोज आ रहे हैं पहले के कंपैरिजन में?
सो देखिए, हमारा अस्पताल ढाई सौ बेडेड अस्पताल है। जैसे सरकार ने हमें डायरेक्शंस दिए थे उसके हिसाब से अभी हमारे सौ बेड जो हैं वो कोविड के लिए हमने उनको रखा हुआ है अलग से। इसमें से अस्सी बेड जो हैं जो है हमारे वार्ड के लिए और बीस हैं आईसीयू के लिए। तो इन सौ बेड में से अभी मेरे पास छियालीस पेशेंट्स हैं। उन छियालीस में से भी दस जो है वो आईसीयू नीडेड है और उसके अंदर छत्तीस जो है वो वार्ड के पेशेंट्स हैं हमारे पास।
जितने भी वार्ड के पेशेंट्स हैं और साथ ही साथ जितने आईसीयू में हॉस्पिटलाइज्ड हैं, इन सभी पेशेंट्स में ऑक्सीजन की जरूरत कितनों को पड़ रही है, भले ही वो एक बार हो दो बार हो, कितने मरीजों को ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट लगी?
तो जो पूरे छियालीस हैं मेरे, अगर ओवरऑल में से मैं कहूँ तो उनमें से हार्डली दस लोगों को ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है। बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट अभी मरीजों को नहीं है अभी।
सिवियरिटी लेवल की बात करें तो क्या कितना सिवियरिटी लेवल है अभी मरीज का, और कैसे आइडेंटिफाई कर रहे हैं आप कि ये ओमिक्रॉन के पेशेंट्स हैं और ये डेल्टा वेरिएंट के पेशेंट्स हैं, और यदि आइडेंटिफाई नहीं हो रहा है तो क्या दोनों का इलाज सेम ट्रैक पे किया जा रहा है?
सो, देखिए, वायरल इन्फेक्शन है, इलाज तो दोनों का सेम लाइन के ऊपर है और जहाँ की ओमिक्रॉन या डेल्टा का है वो हमें मालूम है कि उसके लिए हमारे पास कोई प्रोसेस नहीं होता कि हम उसके लिए करें, वो एनसीडीसी में जाके ही आता है। बट जैसे सरकार के ऑर्डर्स थे कि जब इतना ज़्यादा लोड है, ओनली जो बहुत सिवियर केसेस हैं उनके लिए जीनोम सीक्वेंसिंग रिक्वायर्ड है, वरना रिमेनिंग नहीं, नहीं, नहीं है। तो हमारे पास जो दस मरीज़ हैं आईसीयू वाले, उनमें से भी दो ही हैं जो वेंटिलेटेड है, रिमेनिंग ऑल जो है वो ऑक्सीजन या हाई फ्लो ऑक्सीजन के ऊपर है। तो मैं ये नहीं कहूँगी कि कंडीशन बहुत ज़्यादा सीरियस है मरीज़ों की। और दूसरा ये भी फैक्टर है, जो मरीज़ सीरियस हैं उनको अपार्ट फ्रॉम कोविड उनको पहले से भी दूसरी बीमारियां हैं, तो वो सिर्फ कोविड की वजह से सीरियस नहीं है, उनको और बीमारियां भी हैं और उनका उम्र का फैक्टर भी है। मोस्टली जो हम सीरियस मरीज़ देख रहे हैं वो सत्तर साल से ऊपर के ही देख रहे हैं।
एक दिन में लगभग कितने मरीज हॉस्पिटलाइज हो रहे हैं? क्योंकि अब तीसरी लहर कहा जा रहा है पीक पर जाने वाली है, केसेस लगातार बढ़ रहे हैं, ओमिक्रॉन एक व्यक्ति से कई सारे व्यक्ति को संक्रमित कर रहा है, तो पहले के मुकाबले हॉस्पिटलाइजेशन कितना और एक दिन में कितने मरीज आ रहे हैं आपके पास?
तो देखिए, पहले के हिसाब से अगर मैं कहूँ सितंबर अक्टूबर के हिसाब से तो बिल्कुल बढ़ गया है, क्योंकि बीच में हमारे पास दूसरी लहर जब ख़त्म हुई थी तो सितंबर अक्टूबर के अराउंड हमारे पास कोई भी मरीज़ नहीं था। दिसंबर ऑनवर्ड्स हमारे पास जो है, जो इंटरनेशनल ट्रैवलर्स थे ओमिक्रॉन के सस्पेक्टेड, वो आने शुरू हुए हैं और अब जनवरी ऑनवर्ड्स हमारे पास एडमिशन नंबर बिल्कुल बढ़ गया है, बट वो नंबर भी ऐसा है दिन में तीन से चार पर मरीज़ पर डे के हमारे हिसाब से आता है।
कोई ऐसा पर्टिकुलर एज ग्रुप जिनका यहाँ पर हॉस्पिटलाइजेशन ज़्यादा हो रहा है?
सो, देखिए, मोस्टली हमारे पास एल्डरली आ रहे हैं, बट हमें ये भी देखना पड़ेगा कि थोड़ा जो नॉर्मल डेज में भी ऐसे मौसम के अंदर एल्डरलीज को ज़्यादा इफेक्ट होता था, क्योंकि आपके कार्डियक इश्यूज हों, आपके रेस्पिरेटरी इश्यूज हों, वो इन सब एज ग्रुप के लोगों को नॉर्मली भी इस मौसम में होते थे। तो मोस्टली वही लोग हैं जो कंपेरेटिवली यंग लोग हैं, जो कि आपके 50-60 की रेंज में हैं, वो अगर हैं तो उनको आईसीयू की रिक्वायरमेंट अभी नहीं हो रही है, वो लोग वार्ड में ही सेटल और मैनेज हो पा रहे हैं।
आने वाले समय में किस तरह से देखती हैं आप इन बढ़ते हुए जो केसेस हैं उसको और तीसरी लहर जो पीक पर जाएगी उस चीज़ को भी?
तो देखिए, आज जैसे कल दिल्ली के अंदर अट्ठाईस हज़ार की संख्या थी, हम जिस तरीके से संख्या बढ़ रही है, जिसके पॉजिटिविटी रेट बढ़ रहा है, कल अराउंड twenty eight, twenty nine percent था, तो अभी तो थोड़ा बढ़ेगा रेट ये। तो अगला एक हफ्ता हम सबके लिए बहुत क्रूशल है कि हम कैसे इसको कितने पीक पे जाता है ये, बट हम हर तरीके से रेडी हैं। अगर नंबर ऑफ हॉस्पिटलाइजेशन बढ़ता है हम उसके लिए भी रेडी हैं। जो भी हमसे हो पाएगा इस डिजीज़ को हमेशा हम लड़ने के लिए हमेशा साथ रहे हैं, चाहे पहली वेव हो चाहे सेकेंड वेव हो, हमने पूरा साथ निभाया है और हम उसके लिए पूरे गियर्ड अप हैं। कितना नंबर आगे जाएगा, I think it's early to comment. अट्ठाईस हज़ार कल था, आज तीस हज़ार भी हो सकता है, मगर जो भी हॉस्पिटलाइजेशन के होंगे, so we are all geared up for that.
आपने बताया कि कई मरीजों का इम्यून सिस्टम अच्छा है इसलिए उनको इतना ज़्यादा अफेक्ट नहीं हो रहा है क्योंकि अधिकतर मरीजों को वैक्सीन लग चुकी है, लेकिन ऐसे में वो मरीज जो जिन्हें ओमिक्रॉन तो है लेकिन साथ ही साथ वो कई लोगों को संक्रमित कर सकते हैं जिनका इम्यूनिटी लेवल लो है, इस पर आप क्या कहना चाहेंगी?
सो देखिए, जब हम कहते हैं कि हमें एक रिस्पॉन्सिबल बिहेवियर करना है तो उसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल हम लोग अपने आप से देखते हैं कि हम यहाँ अस्पताल में आ रहे हैं या हम बाहर जा रहे हैं तो हम सोर्स ऑफ इन्फेक्शन है अपने घर ले जाने के लिए। तो हमारी इम्यूनिटी ठीक हो सकती है, हम वैक्सीनेटेड हो सकते हैं, बट घर में और लोगों के बुजुर्ग होते हैं जिनकी इम्यूनिटी कम होती है, बच्चे होते हैं जिनकी इम्यूनिटी कम होती है, तो हमें अपने एक रिस्पॉन्सिबल बिहेवियर से करना होता है कि हम उन तक इन्फेक्शन ना लेके जाएं। ऐसे ही सोसाइटी में फिर इन्फेक्शन फैलता है। तो हम जब जब बात करते हैं कि हम मास्क पहने, अपना डिस्टेंसिंग रखें, हाथ सैनिटाइज करें, तो वो इसके लिए है, आपके अपने बचाव के लिए तो है ही, बट आपके आसपास जो और लोग हैं उनके बचाव के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो।